शास्त्र पुराण वेदांत जो भागवत पूरे साख, नहीं कथा ये दंत ने सतवाणी ये बात। शास्त्र अलग हैं, पुराण अलग हैं, वेद अलग हैं और वेदांत आदि छह दर्शन अलग हैं। इसी प्रकार देवता अलग है, भगवान अलग है, परमात्मा अलग है। मैं संक्षेप में आपको बताता हूँ। सृष्टि के प्रारंभ में चार ऋषियों के द्वारा चार वेदों का प्रकटन हुआ आदि नारायण के द्वारा। कल मैंने कहा था कि आदि नारायण क्या है? क्षर पुरुष। अक्षर ब्रह्म के मन के सपने के स्वरूप हैं आदि नारायण। और आदि नारायण से ब्रह्मा, विष्णु, शिव, असंख्य ब्रह्मा, विष्णु, शिव उत्पन्न होते हैं। आप जानते हैं ब्रह्मा जी की अर्धांगिनी क्या है? सरस्वती। विष्णु की अर्धांगिनी है लक्ष्मी और शंकर जी की अर्धांगिनी है पार्वती। आदि नारायण की जो अर्धांगिनी है, उनको महामाया कहते हैं। सभी देवी देवताओं के शरीर से दुर्गा जी की उत्पत्ति होती है और उनकी कला रूप शक्ति है काली माता, जो ज्ञान रूपिणी है और रक्तबीज जो कर्म के वासना रूप बीज है, उसको नष्ट कर जीव के मोक्ष का द्वार खोलती है। तो समझने वाली बात है, ये सारे अलंकारिक वर्णन है। परमात्मा कौन है, इसके बारे में मैंने कल कहा था कि उत्तम पुरुष अक्षरातीत ही केवल परमात्मा है। अब एक चीज आती है भगवान शब्द का। भगवान किसको कहते हैं? जिसका भजन किया जाए। भजन किसको कहते हैं? जिसको बार बार स्मृत किया जाए, स्मरण में लाया जाए, जिसका स्मरण हो बार बार, उसको भगवान कहते हैं। किसका स्मरण दुनिया करती है? जिसमें छह गुण हो, ऐश्वर्य, श्री, श्री, शक्ति, ऐश्वर्य, ज्ञान, वैराग्य, शील आदि जो छह गुण जिसमें हो, दिव्य गुण, उसको कहते हैं भगवान। देखिए, देवता से भगवान का पद बड़ा होता है। देवता का अर्थ क्या होता है? जिसमें दिव्य गुण है वो देवता है। जैसे हमारी संस्कृत में पांच देवता माने जाते हैं, माता, पिता, अतिथि, आचार्य। मातृदेव भव, पितृदेव भव, अतिथि देवो भव, आचार्य देवो भव।
जो धर्म का ज्ञान देते हैं, उनको भी देवता कहा जाता है, क्योंकि उनमें दिव्यता होती है। माता ने जन्म दिया है, इसलिए वो दिव्य गुण वाली है। माता नहीं होती तो हम इस संसार में हम आते भी नहीं। पिता ने पालन पोषण किया है। आचार्य शिक्षा न देते तो हम अनपढ़ रहते, न हम ज्ञान ग्रहण कर पाते, न कुछ हमारा जीवन पशुओं की तरह बना रहता। जो धर्म उपदेशक संन्यासी होते हैं, वो संसार का मार्गदर्शन करते हैं, इसलिए वो देवता है। ये जो पत्नी क्या है, पति के लिए देवी के समान है। तो पौराणिक समाज में पंचायतन देव की पूजा होती है, पाँच देवताओं की पूजा की परंपरा है। कौन है? ब्रह्मा, विष्णु, शिव, गणेश और दुर्गा। ये पुराणों के आधार पर है। मैंने आपको कहा, वेद अलग है, पुराण अलग है, शास्त्र अलग है। शास्त्र क्या है? वेदों के उपांग कहे जाते हैं। बोलचाल की भाषा में आपने सुना होगा, शास्त्र, वेद, शास्त्र, पुराण। आमतौर से आम जनता कहा करती वेद, शास्त्र, पुराण। शास्त्र में क्या है? सृष्टि के छह कारणों की व्याख्या है, उसको शास्त्र कहते हैं। वेद के बारे में ने बताया कि ईश्वरीय ज्ञान अक्षर ब्रह्म की ज्ञान धारा नारायण के अंदर आती है और नारायण की ज्ञान धारा वेद के रूप में चार ऋषियों के अंदर आती है। उन ऋषियों से ब्रह्मा जी ज्ञान ग्रहण करते हैं और सारे संसार में फैलाते हैं। सृष्टि में सबसे पहले ज्ञान वेद के रूप में आया, इसलिए वेद के कथन के विपरीत किसी का भी कथन हो, कोई ऋषि मुनि बोले, कोई भी शास्त्र भी बोले, पुराण भी बोले, तो वेद के विरुद्ध यदि होता है तो उसको झूठा माना जाता है। वेद क्या कहते हैं? वेद कहते हैं न द्वितीयो न तृतीयो न चतुर्थो अप्युच्यते। परमात्मा दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, न पंचमो न षष्ठो न सप्तमो अप्युच्यते। पांच छह सात कुछ नहीं है। यदि वेद ने कह दिया कि एक ही है, उसके समान कोई दूसरा नहीं, तीसरा नहीं, तो आप प्रश्न खड़ा नहीं कर सकते हैं। लेकिन आज के युग में बहुत कुछ चल रहा है। सब से पूछिए परमात्मा कितने हैं, कह देगा कि एक ही है। यदि एक ही है फिर झगड़े नहीं होने चाहिए। शिव को मानने वाला क्या कहेगा? केवल शंकर जी परमात्मा है। विष्णु को मानने वाला कहेगा कि नहीं, विष्णु भगवान परमात्मा है, शिव परमात्मा नहीं है। शिव पुराण में विष्णु को छोटा बनाया गया है। शंकर जी से ब्रह्मा और विष्णु की उत्पत्ति हुई। विष्णु पुराण, भागवत पुराण में शंकर जी को छोटा बनाया गया है।
कि विष्णु भगवान ने आदि नारायण, भागवत में क्या कहा गया है? आदि नारायण ने ही ब्रह्मा जी और शंकर जी को पैदा किया। शिव पुराण कहेगा कि शंकर जी ने ब्रह्मा और विष्णु को पैदा किया। देवी भागवत में लिखा है, आपको मेरी बातों पर विश्वास न हो तो ये सारे ग्रंथ तो स्टॉल पर मिल ही जाएँगे। आपके अहमदाबाद में रेलवे प्लेटफॉर्म पर हो सकता है गीता प्रेस में सारे पुराण मिल जाए। तो शिव पुराण भी खरीद लीजिए, देवी भागवत भी खरीद लीजिए, विष्णु पुराण भी खरीद लीजिए, आपको उत्तर मिल जाएगा। मैं तो संक्षेप में थोड़ी देर में सारी बात कह दे रहा हूँ। देवी भागवत में लिखा है कि देवी ने ब्रह्मा, विष्णु, शिव तीनों को पैदा किया। अब जो इन पुराणों को पढ़ता है वो आपस में लड़ने लगता है। वो कहेगा कि नहीं मेरे शंकर जी बड़े, वो कहेंगे कि नहीं मेरे विष्णु जी बड़े। देवी की पूजा करने वाला कहेगा कि नहीं मेरी देवी माता जगत माता है, उन्होंने ही ब्रह्मा विष्णु शिव को पैदा किया। यदि अठारह पुराणों में देखेंगे तो अलग अलग इष्ट खड़े हो जाएँगे। कोई सूर्य से सृष्टि मानता है, कोई किसी से सृष्टि मानता है, झगड़े ही झगड़े खड़े हो जाते हैं। आशा क्या है? वेद कहता है एक सर्वशक्तिमान परमात्मा के अतिरिक्त अन्य कोई भी उपास्य नहीं है। जैसे पतिव्रता का एक ही पति होता है, आत्मा का पति केवल एक ही होता है। ये वेद का कथन है, उपनिषद का कथन है, गीता का कथन है, सभी शास्त्र कहते हैं। पुराणों में ऐसी बात नहीं मिलेगी। पुराणों ने बहुदेववाद का समर्थन किया। आज हिंदू जनता संस्कृत नहीं पढ़ी होती है, जगह जगह पुराणों की कथाएँ चलती हैं। सामंजस्य के लिए हिंदू हिंदू समाज में एक अच्छी बात है, कोई हनुमान का भक्त है एक ही परिवार में, कोई गणेश जी का भक्त है, कोई राधा स्वामी है, कोई कबीर पंथी है, कोई आर्य समाजी है, और सभी छह हो एक साथ बैठ करके खा लेंगे, कोई झगड़ा नहीं। तुम अपने इष्ट को मानो, हम अपने इष्ट को माने, और ये बहुत अच्छी चीज है। लेकिन दूसरे पंथों में ऐसा नहीं है। हिंदू मुस्लिम में या सुन्नी आपस में एक दूसरे के प्राण के प्यासे, क्रिश्चियन में कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट आपस में एक दूसरे को पसंद नहीं करते, जबकि उनका कुरान एक है, उनकी बाइबिल एक। हाँ, हिंदू समाज को अपनी विचारधारा को और उन्नत बनाना पड़ेगा कि जो मूल हमारे वेदों में लिखा है, उपनिषदों में लिखा है, दर्शन शास्त्रों में लिखा है, केवल उसको माने। समाज में परंपराएं चलती हैं। आप देखिए, जब बहुदेववाद की उपासना की बात आती है तो सबके मंदिर बने होते हैं, सबके भक्तजन होते हैं, और लेकिन इसके साथ हिंदू जनता की एक अच्छाई है कि एक ही व्यक्ति सबके मंदिरों में चला जाएगा। शंकर जी के भी मंदिर में जाकर प्रणाम कर लेगा, हनुमान जी के मंदिर में प्रणाम कर लेगा, गणेश जी में भी, दुर्गा जी के भी मंदिर में चला जाएगा, सब में चला जाएगा, सबके सत्संग में भी बैठ लेगा, उसको कोई घृणा नहीं होती। और ये अच्छी बात है कि जगह जगह से ज्ञान लेना चाहिए। अब देखिए, दत्तात्रेय ने के कितने गुरु थे? चौबीस गुरु। जिससे शिक्षा मिलती है उससे शिक्षा ग्रहण कर लेते हैं।
रात्रि का समय है और देखते हैं कि एक वेश्या व्याकुल होकर प्रेमी की प्रतीक्षा कर रही है। सोचते हैं दत्तात्रेय कि ये तो मेरी गुरु है, जितनी व्याकुलता से ये अपने प्रेमी की प्रतीक्षा कर रही है, उतनी व्याकुलता से मैं भक्ति करूँ परमात्मा की तो मेरा जीवन सफल हो जाए। अजगर को देखा, उससे शिक्षा ले कि इसको कुछ चिंता फिक्र नहीं है, बैठा है शांत से, जो मिल गया तो खा लिया, आराम से बैठा है, हाय तो नहीं मचा रहा। पक्षी को देखा कि पक्षी तो कोई संग्रह करता ही नहीं, सवेरे भूख लगती है तो जाकर किसी वृक्ष से खा लेता है, लेकिन संग्रह करके नहीं रहता। एक एक चीज से उन्होंने शिक्षा ली और 24 गुरु बनाकर परम तत्व को प्राप्त किया। इसलिए सांख्य दर्शन में क्या लिखा है? बहु शस्त्र गुरु शास्त्र गुरु उपासने अपि सट पदवत। जिस तरह से भौरा अनेक फूलों से पराग चूसता है, उसी तरह से जिज्ञासु व्यक्ति को चाहिए अनेक शास्त्रों से, अनेक गुरुजनों से सत्य को प्राप्त करे। आपको सत्य चाहिए, जहाँ से भी सत्य मिलता है उसको ग्रहण कीजिए, कट्टरता को अपने पास ना आने दीजिए। भौरे को क्या चाहिए? पराग चाहिए, तो कमल से भी पराग ले लेगा, गेंदे से भी ले लेगा, चंपा चमेली से भी पराग ले लेगा, क्योंकि उसको पराग से मतलब है। वैसे मनुष्य को अपने ज्ञान की झोली खाली रखनी चाहिए, कहीं से भी ज्ञान का अमृत मिले उसको ग्रहण करना चाहिए। इस पर एक सीमा रेखा नहीं खींचनी चाहिए कि मैं इसको मानता हूं, मैं यही बना रहा हूं। हाँ, यदि सत्य आपको प्राप्त हो जाता है तो आपको कहीं इधर उधर भटकने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन लक्ष्य क्या है? उत्तम पुरुष अक्षरातीत की प्राप्ति। हर ग्रंथ को शास्त्र की संज्ञा नहीं दी जा सकती, पुराण शास्त्र का स्थान नहीं ले सकते, शास्त्र वेद का स्थान नहीं ले सकते। कहने का अर्थ क्या है कि जैसे ग्रंथ, हर ग्रंथ की अलग-अलग बात होती है, लेकिन वेद क्या है? अपौरुषेय हैं। जो वेदों ने कह दिया वो अंतिम सत्य है। उपनिषदों में उसकी व्याख्या है, दर्शन ग्रंथों में उसकी व्याख्या है। वेद, उपनिषद, दर्शन, गीता सभी एक परमात्मा की भक्ति की बात करेंगे। पुराणों में एक परमात्मा के बारे में बताया गया है। पुराण भी कहेंगे कि परमात्मा एक है, लेकिन शिव पुराण शिव को परमात्मा मानेगा, विष्णु पुराण विष्णु को परमात्मा मानेगा, भागवत पुराण आदि नारायण को परमात्मा मानेगा, देवी भागवत केवल भगवती शक्ति माता को ही सब कुछ मानेगी। इसी से हिंदू समाज लड़ रहा है। आज स्थिति यह है कि हिंदुओं में एक हज़ार जातियाँ, एक हज़ार संप्रदाय हैं, बारह सौ जातियाँ हैं। सभी जातियाँ लड़ रही हैं, हमारी जाति बड़ी। और जातियों से थोड़ा ऊपर उठते हैं तो संप्रदाय बड़े कि हमारा संप्रदाय बड़ा, तुम्हारा संप्रदाय छोटा। इष्टों में लड़ाई कि हमारे भगवान बड़े, तुम्हारे भगवान बड़े छोटे। हमारे गुरुजी ज़्यादा शक्ति वाले हैं, तुम्हारे गुरुजी के पास कोई शक्ति नहीं। ये छोटे बड़े की भावना सारे समाज को लड़ा रही है। अभी मैं कह रहा था कि देवता, भगवान और परमात्मा। देवता क्या है? मैंने भगवान के बारे में बताया। भगवान किसको कहेंगे? गौतम बुद्ध के आगे भगवान शब्द जोड़ लीजिए, क्योंकि उनमें वैराग्य है, शील है, संतोष है, ऐश्वर्य है, शक्ति है। ये सारे गुण हैं, छह गुण हैं उनमें। राम के आगे भगवान लिखी है, योगेश्वर श्री कृष्ण के आगे भगवान लिखी है, शिव के आगे भगवान लिखिए चलेगा, क्योंकि ये स्मरण करने योग्य हैं, इनको भगवान कहेंगे, लेकिन परमात्मा नहीं कहेंगे। परमात्मा कौन है? आदि नारायण क्षर पुरुष है। आदि नारायण से भी परे कौन है? अक्षर। अक्षर से भी परे कौन है? अक्षरातीत। हाँ, कहीं कहीं वाणी में अक्षर ब्रह्म को भी भगवान कहा गया। भगवान जी खेलत बाल चरित्र, आप अपनी इच्छा सो प्रकृत, क्योंकि संसार उसी अक्षर ब्रह्म को याद करता रहता है, भजन करता है। भज, भजन का अर्थ क्या, करने का अर्थ क्या है? उसको स्मरण में लाना। और जिसकी पूजा की जाती है वह होता है देवता। देवता किसको कहते हैं? जिसमें दिव्य गुण हो। हम कितने भी बड़े बन जाएं, राजा बन जाए, सारी पृथ्वी के राजा बन जाए, तो हमारे सामने हमारी बूढ़ी माँ आएगी तो हमारा सिर उसके चरणों में झुकेगा ही। हम माँ को आदेश नहीं दे सकते कि अरे बुढ़िया तू ये ला, कितना भी कोई बड़ा हो जाएगा, क्योंकि माँ माँ है, उसने जननी है। राम, राम ने कहा था, जननी जन्मभूमि से स्वर्गातपि गरी थी। माता और मातृभूमि स्वर्ग से भी महान है। पिता क्या है? पिता ने पालन पोषण किया है, आचार्य ने हमें ज्ञान दिया है। मैं आपको एक घटना सुनाता हूँ। एक बार लाल बहादुर शास्त्री जब प्रधानमंत्री थे, जा रहे थे, अचानक उनके बचपन के गुरुजी मिल गए जो प्राइमरी कक्षा में उनको पढ़ाते थे। प्रधानमंत्री की गाड़ी रुकती है, उनके साथ गाड़ियों का काफिला है, रुक जाता है। उनके विद्यार्थी जीवन में जो प्राइमरी क्लास में गुरुजी पढ़ाए थे, वो पैदल उधर से आ रहे थे लाठी के सहारे, और प्रधानमंत्री उतरते हैं अपने गुरुजी के जो प्राइमरी क्लास में उनको पढ़ाए थे उनके चरणों में शीश रखते थे। देश का प्रधानमंत्री किसके चरण छू रहा है? जिसने प्राइमरी क्लास में उनको पढ़ाया था। ये महत्ता है आचार्य की, वो देवता है, उसने ज्ञान दिया है। आप प्रधानमंत्री भी बन जाएंगे तो उसके सामने आपको छोटा ही रहना पड़ेगा। ये, ये है सच्ची देव पूजा।
लेकिन जब सच्ची देव पूजा समाप्त हो गई, गुणों की पूजा समाप्त हो गई, एक घटना मैं और बताता हूँ। एक जज थे, उनका नाम स्मरण में नहीं आ रहा है, पुरानी घटना है अंग्रेज़ों के ज़माने की। ये कलकत्ता हाईकोर्ट जज के पद पर वो बैठे थे अपने अपनी कुर्सी पर। उस समय अंग्रेज़ों का राज्य था। उन्होंने देखा कि फरियादी के रूप में एक बुढ़िया आई है, पहचान गए कि जब मैं छोटा था तो इस बुढ़िया ने धाय माँ के रूप में उनकी सेवा की थी, उसको दूध पिलाया था। जज अपनी कुर्सी के, कुर्सी को छोड़ करके उठते हैं। इलाहा, वो हाई कोर्ट का जज है, कलकत्ता हाई कोर्ट का जज, भरी सभा के बीच में उस बुढ़िया के चरणों में साष्टांग लेट गया। क्या मानकर? कि इसने हमें दूध पिलाया है, ये हमारी माँ है, जन्मदात्री माँ नहीं है, केवल दूध पिलाने के कारण उसकी महत्ता हो गई। इसको कहते हैं देव पूजा, और यही मानता है जिसके चरणों की छत्र छाया में हमने जीवन गुजारा होता है, चाहे कोई कितना भी महान हो जाए उसका सम्मान करना होता है, ये हमारी भारतीय संस्कृति है। लेकिन सच्चे देवताओं की पूजा तो बंद हो गई। आप देखते हैं घर के आगे एक चबूतरा बन, बना दिया जाता है। मैं उत्तर भारत से दक्षिण तक देखता हूँ, चबूतरों की पूजा बहुत होती है। ईंट का चबूतरा बना दिया घर के आगे, कौन है? ग्राम देवता। ग्राम देवता, कुल देवता, कुल देवता, कुल देवी और ग्राम देवता, इसका बहुत प्रचलन है हमारे समाज में। ग्राम देवता किसको कहते हैं? जो गाँव में सबसे अधिक समझदार हो, विवेकवान हो, उसको गाँव का देवता कहा जाता है, चेतन देवता, चबूतरे के नहीं। मैं एक बार रतनपुरी में एक सुंदर साथ के घर बैठा था, शाम का समय था, एक बूढ़ी माता कुछ व्यंजन बनाकर लाई, पूड़ी होगी, मालपूड़े होंगे, कुछ और जो कुछ था। उनके घर के आगे एक ईंटों का एक चबूतरा बना था, दीपक जलाया और सारे व्यंजन रख करके वहाँ चली गई, मत्था टेक करके। क्या सोचा कि ये हमारे गाँव घर का देवता है, खा लेगा। थोड़ी देर के बाद एक कुत्ता आया, सारा खा गया। लेकिन उसी माँ से कोई भूखा प्यासा माँगता कि माता मुझे खिला दो, तो कहेगी कि नहीं, पहले देवता को खिलाना है, मैं तुमको नहीं खिलाऊँगी। कुत्ता ही तो खाया, लेकिन मनुष्य को नहीं खिलाने देती। उनको क्या लगता है? कीटों का चबूतरा ही देवता है। मैंने कहा देवता कौन है?
शायद कल भी मैंने आपको बताया था कि तैंतीस देवता कौन होते हैं। अष्टवसु, द्वादश आदित्य, एकादश रुद्र, प्रजापति और इंद्र, ये तैंतीस जड़ देवता हैं। चेतन जो देवता है, मैंने आपको उदाहरण दिया कि किस तरह से लाल बहादुर शास्त्री ने अपने चेतन गुरु जो आचार्य देवता हैं उनका सम्मान किया, उनके चरणों में अपना शीश झुकाया। किस तरह से हाई कोर्ट के जो जज थे उन्होंने अपनी धाय माँ के चरणों में अपना शीश रख दिया। यदि आप माता पिता, अतिथि, आचार्य और पत्नी, इन पाँच देवताओं का सम्मान करते हैं तो आपका जीवन खुशहाल रहेगा। इसलिए देवता की पूजा कीजिए। पूजा का अर्थ क्या होता है? सत्कार। भगवान कौन है? जिन्होंने मानव जाति के लिए कुछ दिया है। भगवान राम ने संसार को एक आदर्श सिखाया है। आदर्श क्या है? भगवान राम जैसा कोई धर्म की मर्यादा का पालन करने वाला नहीं। संध्या समय कहा जाता है कि तुमको सिंहासन मिलेगा। सूर्योदय से पहले कहा जाता है कि सिंहासन तो नहीं मिलेगा, आपको वन में संन्यासी का वेश धारण करके जाना पड़ेगा और एक दो साल के लिए नहीं, चौदह वर्षों के लिए जाना पड़ेगा। आप बस्ती में प्रवेश नहीं करते। राम मुस्कुराते हुए चल देते हैं, चेहरे पर कोई शिकन नहीं। आजकल कोई पिता कहते तो पुत्र कहेगा कि तुम मेरे पिता न हो, लेकिन वह मर्यादा पुरुषोत्तम राम है, कोई चेहरे पर शिकन नहीं। मर्यादा पुरुषोत्तम राम का जीवन जब तक सूर्य चंद्रमा रहेंगे सारे संसार का मार्गदर्शन करते रहेंगे, क्योंकि उन्होंने आदर्श पुत्र का जीवन निभाया, आदर्श राजा का जीवन निभाया। कि प्रजा ने जब आरोप लगाया तो अपनी पत्नी सीता को जानते हैं कि निर्दोष है, लेकिन प्रजा की इच्छा नहीं है तो उनको त्यागने में जरा भी देर नहीं की। सीता के त्याग के पश्चात राम के चेहरे पर कभी मुस्कुराहट नहीं लौटी, लेकिन सब कुछ चल, चला रहा है क्योंकि राजा है, प्रजा की खुशियों के लिए अपनी खुशियाँ कुर्बान कर दे रहे हैं। इसको कहते हैं आदर्श राजा। संसार में ऐसा कोई राजा नहीं है जो प्रजा की खुशियों के लिए अपनी सारी खुशियाँ लुटा दे, अपनी गर्भवती पत्नी को वन में छोड़ दे, दुखी रहे, ऐसा कोई राजा नहीं हुआ। अपने पिता की खुशियों के लिए जो वन में चला जाए, भयानक कष्ट झेले। आजकल तो देखते हैं आप घर में होते हैं, कितनी सुख सुविधाएँ आपके पास होती हैं। चित्रकूट में कैसे भगवान राम रहे होंगे? बारह वर्ष चित्रकूट में निवास किया और जो नासिक में जहाँ जाकर के पंचवटी में रहे, वहाँ कितनी गर्मी पड़ती है। कोई पंखा नहीं, कूलर तो उस जमाने में होते नहीं थे। भोजन भी कभी कोई स्टॉक थोड़े रहता था, वन से कंदमूल जो मिलते थे उसी को खाना होता है। कुछ भी नहीं है।
वन में निवास करना है, झोपड़ी बना करके रहना है, मच्छर तो वहाँ भी लगते होंगे, ऐसा नहीं कि मच्छर नहीं होते होंगे, सब कुछ झेला है। किसने? जो पौराणिक मान्यता में इस सृष्टि का विष्णु कहलाता है, वह अवतार में आया है तो धर्म की रक्षा के लिए कि पिता के आदर्शों का कैसे पालन करना है वो कर रहा है। आदर्श पुत्र हैं, आदर्श राजा हैं, आदर्श भाई हैं। ये कोई सीखे कि धर्म को आचरण में कैसे उतारा जाता है तो ये भगवान राम बताते हैं। भगवान शिव को देखिए, संसार में है लेकिन संसार से अलग है। हिमालय की गुफा में बैठे हैं, दिन रात ध्यान में बैठे हैं। साथ में उनकी अर्धांगिनी है उमा, कोई मतलब नहीं, समाधि लगी है तो पाँच हज़ार वर्षों तक लगी। ये शिक्षा देती है कि गृहस्थ जीवन में बिताना कैसे होता है। पत्नी को साथ रखकर पाँच हज़ार वर्षों की समाधि लगाना कोई छोटा कार्य नहीं होता है। हिमालय में बैठे हैं, संसार की सारी मोह ममता से अलग। ये भगवान शिव शिक्षा देते हैं। इसलिए इन जिनका मैंने नाम लिया, बुद्ध को देखिए, बुद्ध के पास क्या है? जन्म होता है वृक्ष के नीचे, साधना करते हैं वृक्ष के नीचे, शरीर छोड़ते हैं वृक्ष के नीचे। संसार के किसी सुख का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता। बुद्ध के आगे भगवान लगाइए, राम के आगे भगवान लगाइए, योगेश्वर श्री कृष्ण के आगे भगवान लगाइए, शिव के आगे भगवान लगाइए, कोई आपत्ति नहीं, लेकिन परमात्मा नहीं कह सकती। परमात्मा केवल उत्तमा पुरुष हेतु अन्य परमात्मा इति उदाहरता। जो क्षर अक्षर के पार ये पी अक्षरातीत आधार, बिन संबंध न पाइए कोटिन करे जो क्षर और अक्षर से परे उत्तम पुरुष है, सच्चिदानंद है, केवल वही अक्षरातीत है, अन्य किसी को भी अक्षरातीत कहलाने का अधिकार नहीं है। अब हुआ क्या है, हिंदू समाज में विकृतियाँ फैल गई हैं। भगवान शिव का एक चित्र है, मैंने कल भी आपको बताया था कि भगवान शिव का चित्र जब बनाया जाता है तो उनको बैल पर बैठे हुए दिखाया जाता है, उनके हाथ में त्रिशूल रख दिया जाता है। आपने भगवान शिव का जो चित्र देखा होगा, आप देखिए उनकी सवारी क्या है, बैल, हाथ में त्रिशूल है, गले में सर्प की माला है और त्रिशूल में डमरू लगा है। ये अलंकारिक व्याख्या है।
जो विद्वानों ने इस चित्र अंकन किया, वो एक आधार पर किया। शिव का अर्थ क्या होता है? कल्याणकारी। बैल क्या है? धर्म का प्रतीक है। कल्याणकारी परमात्मा किस पर आश्रित है? धर्म पर। धर्म के चार आधार होते हैं। श्रुति, स्मृति, सदाचार स्वच्छ च प्रियम आत्मना। श्रुति, वेद का कथन। स्मृति, धर्मशास्त्र का कथन। सदाचार और चौथी चीज़ है अंतरात्मा की साक्षी। क्या गलत है, क्या सही, अपनी अंतरात्मा से पूछिए। धर्म रूपी बैल के ये चार पैर हैं और धर्म रूपी बैल पर कौन सवार होता है? कल्याणकारी परमात्मा। परमात्मा कहाँ है? जहाँ सत्य है। परमात्मा किसको कहते हैं? सत्यम ज्ञानम अनंतम ब्रह्म। जो सत्य है, सत्य किसको कहते हैं? जो अनादिकाल से जैसा था, अनंत काल तक रहे, वो सत्य है। वही ज्ञान किसको कहते हैं? ज्ञान हमेशा एक समान रहता है। जो सत्य है, वही ज्ञान है, वही अनंत है, वही ब्रह्म है। और जो सत्य है, वही धर्म है। धर्म रूपी बैल पर कौन विराजमान होगा? सत्य स्वरूप परमात्मा। सत्य, धर्म और परमात्मा तीनों का आशय एक ही है। जो सत्य है वही धर्म है, वही परमात्मा है और वही सबका कल्याण करने वाला है। इसलिए धर्म रूपी बैल पर सवारी कौन करता है? सत्य स्वरूप परमात्मा। इस बात को न समझने के कारण आज हिंदू समाज में क्या समझा जाता है? शंकर जी का जहाँ मंदिर होगा वहाँ आगे एक बैल की मूर्ति बना दी जाती है। आप तो पचास लाख की कार में यात्रा करें और जिसने सृष्टि को बनाया है वो एक बैल पर सवारी करे। कितनी हँसी की बात है। ये सब अलंकारिक है। ऐसा ना समझिए कि शंकर जी बैल से ही चलते हैं। आजकल मिसाइल का जमाना है और शंकर जी त्रिशूल लेकर के मारेंगे क्या? ये तो पुराने जमाने की बात हो गई, लेकिन त्रिशूल क्या है? आप देखेंगे त्रिशूल में तीन नोकें होती हैं, सत्व रजतम की नोकें। सत्व रजतम का ये ब्रह्मांड है। ज्ञान, कर्म और उपासना के त्रिशूल से किसको मारा जाता है? अज्ञान रूपी राक्षस का। शंकर जी किसको मारेंगे? जो अत्याचारी होगा, अधर्म का प्रतीक होगा। इसलिए ज्ञान और कर्म और उपासना रूपी त्रिशूल से अज्ञान रूपी शत्रु को नष्ट करना है। उनके गले में सर्पों, सर्प है। सर्प क्या है? काल, काम, क्रोध, मद, लोभ, अहंकार, तृष्णा, ये जो छह जो शत्रु हैं उनको जीत कर उन्होंने गले में लपेट लिया है। भयंकर नाग है गले में।
जानते हैं, सर्प का काटा हुआ तो मनुष्य एक बार मरता है, लेकिन विषय रूपी विष से मनुष्य जन्म जन्मांतरों में जन्म और मरण के चक्र को प्राप्त होता रहता है। जो परमात्मा के आश्रय में रहता है वो क्या करता है? इन छह शत्रुओं को जीता हुआ रहता है। और यदि आपने ज्ञान, कर्म, उपासना रूपी अस्त्र को धारण कर लिया, आपने काम, क्रोध, मद, लोभ आदि षड रूपी रूपी सर्प को जीत लिया, तो आपके सिर पर चंद्रमा होगा। चंद्रमा का अर्थ क्या होता है? प्रियदर्शी। जिसने मन को जीत लिया उसने सारे संसार को जीत लिया। ये अलंकारिक वर्णन है। एक आदर्श व्यक्तित्व का जो ब्रह्म ज्ञान की तरफ कदम बढ़ा रहा है, या उस सत्य स्वरूप परमात्मा का जो धर्म के स्वरूप में धर्म रूपी बैल पर आश्रित विराजमान होता है, इसको न समझने के कारण लोगों ने सचमुच समझा कि भगवान शिव की सवारी बैल है जिसको नंदी कहते हैं, और वो त्रिशूल लिए रहते हैं, गले में सर्प लपेटे रहते हैं। ये पौराणिक आख्यायिका है। जो शिव है वही विष्णु है। शिव का अर्थ क्या होता है? कल्याणकारी। विष्णु का अर्थ क्या होता है? जो सर्वत्र व्यापक हो। लेकिन जब पुराणों के रचनाकारों ने सबको अलग-अलग बना दिया, इस नाम के महापुरुष हुए हैं। मैं नहीं कह रहा हूं कि इस नाम के कोई व्यक्ति नहीं हुए, इस नाम के व्यक्ति हुए हैं, लेकिन वेद में जिसको शिव कहा गया, जिसको विष्णु कहा गया, वो एक परमात्मा के लिए वर्णन है। हिंदू समाज इन अलंकारों का अर्थ न जानने के कारण आपस में लड़ता झगड़ता रहता है। कोई किसी की भक्ति करता है, कोई किसी की भक्ति करता रहता है। जैसे अभी मैंने कहा विष्णु के बारे में, मैं संक्षेप में बता देता हूँ। आपने सुना होगा विष्णु भगवान के चार हाथ हैं, और गीता का अर्थ करते समय भी बड़े-बड़े विद्वान इसमें भटक जाते हैं। जब भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को अपना विश्व रूप दिखाया तो उसमें भी चतुर्भुज स्वरूप का वर्णन है। आप देखिए, एक हाथ में चक्र है, एक हाथ में शंख है, एक में गदा है और एक में पद्म है। तो विष्णु का अर्थ क्या होता है? यज्ञो वै विष्णु। यज्ञ क्या है? यज्ञ नाम संगठन का है। समाज में संगठन कैसे होगा? सारा समाज एक रूप कैसे होगा? उसके लिए चार शक्तियां चाहिए, चार चीजें चाहिए। पहला है शंख। शंख क्या है? ज्ञान का प्रतीक है। जिस समाज में ज्ञान नहीं होगा वो समाज नष्ट हो जाएगा। जिस समाज में चक्र, चक्र क्या है? चक्र जो है स्वाध्याय का, ये संगठन का प्रतीक है। शंख, चक्र, गदा और पद्म। पद्म कमल, कमल क्या है? ऐश्वर्य का प्रतीक है। जो समाज ऐश्वर्य से, अर्थ से रहित होता है, उसमें भी लूट खसोट मच जाती है, वो भी नष्ट हो जाता है। गदा शक्ति के प्रतीक है। यदि आप में सारे समाज को बांधने की शक्ति नहीं रहेगी तो भी समाज एक नहीं रह सकता है। शंख ज्ञान का प्रतीक, गदा शक्ति के प्रतीक, कमल ऐश्वर्य का प्रतीक, ऐश्वर्य अर्थात लक्ष्मी का प्रतीक है, और चक्र जो है सबको एक रूप किए रहने का चक्र देखते हैं, चक्र हमेशा घूमता रहता है। तो ये चारों शक्तियों से युक्त होकर जो शक्ति सारे संसार की रक्षा करती है, इसको दर्शाने के लिए चार हाथ दर्शाए गए हैं। जो कार्य दो हाथों से हो सकता है, वो चार हाथों से उसकी क्या जा सकता है। ये सारे अलंकारिक वर्णन है। जैसे ऐसा नहीं समझना चाहिए कि रावण के दस सिर थे, बीस भुजाएँ थी। दस सिर होने का तात्पर्य, रावण दस विद्याओं का पंडित था, चार वेद, चार उपवेदों का पंडित था, या चार वेद और छह शास्त्रों का विद्वान था। छह शास्त्रों को क्या कहते हैं? उपांग, शिक्षा, कल्प, निरुक्त, छंद, ज्योतिष, व्याकरण, ये छह अंग होते हैं और कहीं कहीं इसको छह शास्त्रों से लिया जाता है। दस विद्याओं का पंडित होने से उसको कहा जाता है कि एक समान व्यक्ति एक विद्या का पंडित होता है, लेकिन वो दस विद्याओं का पंडित था, इसलिए उसके दस सिर कहे गए। ब्रह्मा जी को हंस हंस के ऊपर विराजमान कराया गया। ब्रह्मा जी के भी चार मुख दिखाए गए। क्यों? ब्रह्मा जी के चार मुख दिखाने का तात्पर्य यह है कि चार ऋषियों के अंदर एक एक वेद का प्रकटन हुआ। ब्रह्मा जी ने शेष चार चारों ऋषियों से एक एक वेद का ज्ञान ग्रहण किया, इसलिए उनको चतुर्मुख कहते हैं कि चारों वेदों का ज्ञान रखने वाले ब्रह्मा जी को चतुर्मुख कहा गया। ये अलंकारिक वर्णन है। जैसे रावण के दस सिर कहे जाना, ब्रह्मा जी के चार सिर कहे जाना, विष्णु भगवान के चार भुजाएँ कहे जाना, सभी कुछ अलंकारिक वर्णन है। ब्रह्मा जी का वाहन क्या है? श्वेत हंस। हंस का अर्थ क्या होता है? हंस का रंग श्वेत होता है। देखिए, कौवे का रंग काला होता है। यदि आप में सतोगुणी प्रवृत्ति नहीं है, सात्विक भावना नहीं है, तो आप ज्ञान के अधिकारी नहीं बन सकते हैं। इसलिए सरस्वती और ब्रह्मा जी दोनों का वाहन हंस ही है। दोनों का श्वेत हंस, श्वेत पंखों वाला हंस दोनों का वाहन है, क्योंकि विद्या के अधिष्ठात्री देवी क्या है? सरस्वती। और ज्ञान के देवता कौन है? ब्रह्मा जी। दोनों का ज्ञान का विभाग है, इसलिए श्वेत हंस पर उनको बैठाया गया है। इसके विपरीत लक्ष्मी जी का वाहन क्या है? घड़ियाल, मगर। लक्ष्मी का वाहन है उल्लू। और विष्णु भगवान का वाहन क्या है? गरुड़। आप देखेंगे कि उल्लू को क्या होता है? दिन में नहीं दिखाई देता है। इसका असर क्या है? ये सब कुछ अलंकार है। मनुष्य के पास यदि धन हो जाए, विवेक ना हो, भक्ति ना हो, तो जैसे दिन में उल्लू को दिखाई नहीं पड़ता है, अधिक धन होने के बाद जब मनुष्य को धन का अहंकार होता है तो अपने समान किसी को नहीं समझता। इसलिए लक्ष्मी की सवारी उल्लू बना दी गई। विष्णु भगवान को विष्णु का कार्य है संसार की रक्षा करना। रक्षा करने वाले को सर्वत्र रहना पड़ता है, इसलिए उनका वाहन गरुड़ बनाया गया कि जो मन के समान वेग से चलता है। मन की गति क्या है? सर्वत्र व्यापक है। इसी अलंकार को दर्शाने के लिए उनका वाहन गरुड़ बनाया गया। ऐसा नहीं समझिए कि सृष्टिकर्ता परमात्मा एक पक्षी पर बैठ करके चलता है, वो तो अलंकारिक वर्णन है। यदि आप सारे संसार की रक्षा करना चाहते हैं तो आपकी ऐश्वर्य शक्ति, आपकी ज्ञान शक्ति, आपकी संगठन शक्ति, शंख चक्र ऐश्वर्य गदा के रूप में सर्वत्र होनी चाहिए। जहां इसकी न्यूनता होगी वो समाज विखंडित हो जाएगा। ज्ञान की भी कमी नहीं होनी चाहिए, अर्थ की भी कमी नहीं होनी चाहिए, शक्ति की भी कमी नहीं होनी चाहिए। यदि इनकी कमी रही तो आप संसार की रक्षा नहीं कर पाएंगे। ये सारे अलंकारिक वर्णन है। ऐसा न समझिए कि शंकर जी बैल पर बैठकर घूमेंगे, लक्ष्मी जी उल्लू पर बैठकर घूमेंगी। अरे भाई, उल्लू तो क्या है, एक छोटा पक्षी है। उल्लू पर तो पांच किलो का बोझ उठाने की शक्ति नहीं, लक्ष्मी जी को कैसे उठाएगा? यह समझना होगा कि ये सारे अलंकारिक वर्णन है और प्रकृति को, प्रकृति के साथ हर देवता को जोड़ा गया है ताकि इस सृष्टि में हर प्राणी का महत्व है, हम उसकी गरिमा को समझें। ऐसा कोई देवता नहीं है जिसको किसी पशु का वाहन न बनाया गया हो। ये सभी अलंकारिक वर्णन है ताकि हम जिस संसार में रहते हैं पशु पक्षी पौधों के साथ कैसी आत्मीयता बनाए रखें। अब देखें, हर देवता को कमल के फूल के नीचे, कमल के फूल के ऊपर बैठाया जाता है। क्यों? कमल का फूल क्या है? कमल में क्या गुण है? कमल में कोमलता है, कमल में सौंदर्य है, कमल में सुगंधि है। ये क्या दर्शाता है? कमल खिलता किसमें है? कीचड़ में है। किसी भी देवी देवता को आप गुलाब के फूलों पर बैठे हुए नहीं देखेंगे। कमल का रहस्य क्या है? आप देखेंगे कि जहां किसी का वर्णन करते हैं तो हृदय कमल की बात करते हैं, नेत्र कमल की बात करते हैं, चरण कमल की बात करते हैं। राज्य के सिंहासन के नीचे भी कमल ही है, सहस्त्र दल कमल है। कमल का अर्थ होता है उसमें सौंदर्य है, कोमलता है, सुगंधि है और कीचड़ में खिलता है। ये चारों विशिष्ट गुण है। इन चारों गुणों को अपनाने वाला मानव जीवन में परम शिखर पर पहुंचता है। फूल की कोमलता से आपको क्या लेना है? मोमिन दिल कोमल का या तो अर्श या खिताब। आपका दिल कमल की तरह कोमल हो जाए। सुगंधि है जिसमें, कमल में जैसे सुगंधि है उसी तरह से आपके हृदय में ज्ञान की सुगंधि होनी चाहिए, प्रेम की सुगंधि होनी चाहिए।
कमल खिलता कहाँ है? कीचड़ में खिलता है। आपका संसार में तन पैदा हुआ है, ये शरीर गंदगी से पैदा हुआ है, गंदगी ही शरीर में भरी रहती है। कोई शरीर कितना भी सुंदर दिखे, सबको मालूम होता है कि आंतों में हमारे गंदगी भरी रहती है, शरीर के नौ द्वारों से गंदगी ही निकलती है। लेकिन यही शरीर जैसे कम कीचड़ से निकला हुआ कमल संसार में सुगंधि फैलाता है, सौंदर्य फैलाता है, कोमलता को दर्शाता है, वैसे ही हमारा ये मानव तन भले ही गंदगी का ढेर है तो क्या, इसी मानव तन से परम तत्व की प्राप्ति होती है। आवश्यकता है हम अपने जीवन में कमल की तरह अपने हृदय में कोमलता लाएं, मन से, वाणी से, कर्म से कभी भी किसी का दिल न दुखाएं, मन में न बुरा सोचें, न वाणी से बुरा कहें, न आचरण से किसी का बुरा करें, तो हमारी ज्ञान की सुगंधि फैलेगी, हमारे प्रेम की सुगंधि फैलेगी, हमारे हृदय की सुंदरता चारों तरफ फैलेगी। और उसका परिणाम यह होगा कि जल में नहाइए, कोरे रहिए, कीजिए अंतर में वास का कथन सार्थक होगा। जैसे कि मैंने कहा, आज हिंदू समाज लड़ रहा है, कोई देवी माता की उपासना करता है। कल मैंने बताया था कि दुर्गा देवी का अर्थ क्या है, यह अलंकारिक वर्णन है। चलते चलते एक और बात कहता हूँ, आज जहाँ भी जाकर देखेंगे हनुमान जी के मंदिर बने हुए हैं। हनुमान जी की आकृति किस किसकी बनाई जाती है? बंदर की बनाई जाती है। क्या सचमुच हनुमान जी बंदर है? देखिए, हमारी संस्कृत में पंचकन्याओं का बहुत महत्व है। पंचकन्या कौन है? अनुसुईया है जो अत्रि ऋषि की पत्नी बनी, सीता है, पार्वती है और मंदोदरी है। ये सारी पंचकन्याओं में आती हैं। बाली की पत्नी तारा, तारा, मंदोदरी, अनुसुईया, सीता और द्रौपदी, ये पंचकन्या मानी जाती है। मंदोदरी और तारा दोनों समकालीन हैं। मंदोदरी किसकी पत्नी है? रावण की। तारा किसकी पत्नी है? बाली की। दोनों अपूर्व सुंदरी हैं। उनके समय में उनके जैसा कोई सुंदर नहीं है। यहाँ जितने भाई लोग बैठे हैं, क्या अपनी बेटी का विवाह आप किसी उस बंदर से कर सकते हैं जो वृक्षों पर कूदता फांदता रहता है? वाल्मीकि रामायण में यह लिखा है कि जब भगवान राम ऋषिमुख पर्वत पर जाते हैं तो उस समय सुग्रीव देख कर कहते हैं कि देखो हनुमान, ये दो राजकुमार आ रहे हैं, कहीं इनको बाली ने तो नहीं भेजा है जो मुझे मार दे। हनुमान जी ब्राह्मण का भेष बनाकर जाते हैं, राम से बहुत देर तक वार्ता करते हैं और राम कहते हैं कि देखो लक्ष्मण, यह हनुमान इतना विद्वान है, ये वेद और व्याकरण का इतना विद्वान है कि इसने एक शब्द भी अशुद्ध नहीं बोला। आज के बंदर क्या वेद का पाठ करते हैं, वेद मंत्र पढ़ते हैं, संस्कृत में वार्ता कौन करेगा? बंदरों की क्या समर्थ है जो संस्कृत में वार्ता करे? हनुमान जी जाकर के सुग्रीव को बताते हैं कि नहीं, ये अयोध्या के राजकुमार हैं, इनकी धर्मपत्नी का अपहरण हो गया है, उन्हीं को खोजते खोजते यहाँ आए हैं, इनका बाली से कोई संबंध नहीं। राम बाली का संहार करते हैं। राम और सुग्रीव में तो जब मित्रता होती है तो पुरोहित का कार्य हनुमान जी करते हैं। हनुमान जी क्या है? चारों वेदों के प्रकांड विद्वान हैं, वीर हैं, योगी हैं, ब्रह्मचारी हैं, और उनको हमने क्या बना दिया? बंदर की शक्ल दे दिया। बाली वानर जाति है, वानर एक जाति है, नाग एक जाति है। जब महाभारत का युद्ध होता है तो नाग कन्या उलोपी, जिसका पुत्र था ईरावान, महाभारत के युद्ध में आता है। कहाँ से नाग नाग जाति भारत में रहती थी। आपसी संघर्ष के पश्चात यह अमेरिका चली गई। वहाँ का जो बोलीविया राज्य, बोलीविया जो स्थान है, बाली का बसाया हुआ है, और वहाँ पर माया सभ्यता रहती थी। माया सभ्यता भारत से गई हुई सभ्यता है। वहाँ नाग वंश की जाति रहती थी। ये नाग जो नहीं, जो कोबरा होते हैं, जिनको किंग कोबरा कहते हैं, उनकी संतान तो सर्प की संतान सर्प होगी। सर्प और मनुष्य का कहाँ कहाँ से मेल हो सकता है? देखिए, जो हिमालय में जो सभ्यता रहती थी उसको देव सभ्यता कहते हैं। देव किसको कहते हैं? सृष्टि के प्रारंभ में जो ब्रह्मा विष्णु शिव उत्पन्न हुए थे, ये ऋषि मुनि जितने थे उनको क्या कहते हैं? देव। देव किसको कहते हैं? जो कुछ देता है, लेता नहीं है, जिसमें दिव्य गुण हो। हिमालय में रहने वाले को देव संस्कृत कहते हैं, क्योंकि ब्रह्मा जी का वही प्रकटन हुआ। ब्रह्मा विष्णु शिव सभी हिमालय में प्रकटे। शंकर जी कैलाश में तप करने लगे, विष्णु भगवान बद्रिकाश्रम में तप करने लगे, और गंगा ये जो मानसरोवर झील है उसमें तप करने लगे, और ब्रह्मा जी भी हिमालय पर तप करने लगे। सभी ऋषि मुनि देवी देवता उस पर रहते थे, उसको देव संस्कृत कहते हैं। जब संख्या बढ़ने लगी तो वही उन्हीं की संतान सारे नीचे मैदानी भाग में फैलते गए। यह गुजरात तक, नर्मदा के किनारे तक फैल गए। इसको क्या कहते हैं? आर्य संस्कृत कहते थे।
और जो इनमें कोई अपराध करता था तो इनको दक्षिण के गर्म इलाकों में भेज दिया जाता था। आंध्रा का, तमिलनाडु का, उधर गर्मी भयानक पड़ती है, तो सजा के रूप में जो भेजा जाता था वहाँ उन्होंने अपना राज्य बसाया, इसलिए उसको वानर कहते हैं। वानर किसको कहते हैं? वन के कंदमूल फूल खाने वाले शाकाहारी श्रेष्ठ पुरुष को वानर कहते हैं। कर्नाटक में बाली और सुग्रीव का राज्य था, जो वहीं पर उनका निवास था। आप पूरे कर्नाटक का भ्रमण करेंगे तो आपको वहाँ की जलवायु के बारे में पता चल जाएगा। वहाँ जंगल, आज भी जाइए बंगलौर के इलाके में, जिधर जाएंगे आपको केवल वृक्ष वृक्ष दिखते हैं। वह संस्कृत जो वनों में रहती थी, इसलिए वनों में रहने वाली उस संस्कृत को वानर संस्कृत कहा गया। और नीचे जो तमिलनाडु से नीचे Lanka, Australia, Singapore, Malaysia, Indonesia में जो संस्कृत पनपी उसको असुर संस्कृत कहते हैं। चार संस्कृतियां चल रही थी। हिमालय में देव संस्कृति, इधर आर्यावर्त के मैदानी भागों में मानव संस्कृत जिसको आर्य संस्कृत कहते हैं, जो दंडित दंड देने के लिए जो दक्षिण भारत में संस्कृत पैदा हुई थी उसको वानर संस्कृत कहते थे और नीचे असुर संस्कृत कहलाती थी। इसलिए वानर एक क्षत्रिय जाति का नाम है। ऐसा न समझिए कि कोई पूंछ लगी हुई थी हनुमान जी के, उनका मुख बंदर का था। आपके घर के किसी शिष्ट व्यक्ति को बंदर का मुख दे दिया जाए तो कितना बुरा लगेगा। आज ये हिंदू जनता जहाँ देखिए, यहाँ तक कि जब सीरियल बनता है उसमें भी हनुमान जी को बंदर का मुख दिखा दिया जाता है। क्या कभी किसी ने सोचा है कि जब भगवान राम लक्ष्मण को कहते हैं कि लक्ष्मण, सीता की खोज के लिए तो सुग्रीव ने कोई प्रयास ही नहीं किया। जब क्रोधित होकर लक्ष्मण जाते हैं तो देखते हैं कि जो किष्किंधापुरी है, जो बाली की राजधानी है, आठ मंजिला भवन है। क्या ये जो बंदर थे एक छोटा सा घोंसला नहीं बना सकते? ये पत्तों की एक झोपड़ी बनाने की सामर्थ्य ये बंदर नहीं रखते, तो आठ मंजिला भवन कहाँ से बना लेंगे? बाली राजा का सिंहासन है, उसका ये ये जो पवित्र संस्कार होता है, वेद वह पढ़ता है, हनुमान जी वेद के विद्वान हैं, सुग्रीव की सभा लगती है। क्या आपने कहीं बंदरों की सभा लगते हुए देखा है? बंदरों का राज तिलक होते हुए देखा है? बंदरों को सिर पर मुकुट पहनते हुए देखा है? बाली के गले में तो ऐसी मणि थी, ऐसी माला थी कि उस वह प्रकाशित हुआ रहता था, जो उससे युद्ध करता था उसकी आधी शक्ति चली जाती थी। आज हिंदू समाज इन सारी बातों को जानता है, लेकिन अपनी रूढ़िवादिता को हटाने के लिए तैयार नहीं है कि हनुमान जी बंदर नहीं थे। हनुमान जी बंदर पूर्णतया नहीं थे। हनुमान जी इतने सुंदर हैं कि हम लोगों के बीच में उनके जैसा कोई सुंदर नहीं। हनुमान जी केरला के राजा पवन के पुत्र थे, उनकी माता का नाम था अंजना। वो एक राजकुमार थे। वानर जाति के अंतर्गत जो वनों में संस्कृत पनपी थे, वो संस्कृत के थे, इसलिए उनके नाम के आगे वानर लगाया जाता था। नाग वंश एक मनुष्य का एक राजवंश है, सर्प और मनुष्य का मेल नहीं हो सकता, वानर और मनुष्य का मेल नहीं हो सकता। ये शब्दों के अपभ्रंश से हिंदू समाज आज भी भ्रम में पड़ा है। वो सोचता है कि तक्षक नाग है, वासुकी नाग है, शेष नाग है, ऐसा नहीं है। शेष नाग कोई नाग नहीं है। शेष नाम के एक ऋषि हैं, शेष कहते हैं शून्य को, शेष कहते हैं अनंत को, जिनके पास इतनी प्रतिभा थी कि वो एक शब्द की हज़ार प्रकार से व्याख्या कर सकते थे। इसलिए जहाँ विद्वानों की बात आती है, शेष गणेश दिनेश सुरेश जहाँ निरंतर गाए। जहाँ सरस्वती की बात आती है, वहाँ शेष की भी का भी नाम आता है, ब्रह्मा जी का नाम आता है। ये सृष्टि के महापुरुष रहे हैं, परमात्मा नहीं। परमात्मा कौन है? एकमात्र उत्तम पुरुष अक्षरातीत ही परमात्मा है। इसलिए कल मैंने तारतम बारण की चौपाई बोली थी, पार ब्रह्म तो पूरन एक ही, ये तो अनेक परमेश्वर कहावे, अनेक पंथ सब जुदे जुदे और सब कोई शास्त्र बुलावे। पुराण ब्रह्म कौन है? एकमात्र उत्तम पुरुष अक्षरातीत। उसका सतंग क्या है? अक्षर ब्रह्म। अक्षर ब्रह्म के मन के सपने का स्वरूप क्या है? आदि नारायण। और एक आदि नारायण से शंभु विरंच विष्णु भगवाना उपजय नाना। असंख्य ब्रह्मा विष्णु शिव उत्पन्न होते हैं। हमारे चौदह लोगों जैसे असंख्य चौदह लोगों के ब्रह्मांड हैं, जिनमें हर ब्रह्मांड में ब्रह्मा विष्णु शिव रहते हैं, अपनी सृष्टि को चलाते हैं। अब आवश्यकता यह है कि हिंदू समाज निष्पक्ष रूप से अपने ग्रंथों को देखे कि हमारे वेद में क्या लिखा है, हमारे उपनिषद में क्या लिखा है, हमारी गीता में क्या लिखा है, रामायण और महाभारत में वास्तविक रूप से क्या लिखा है। अपनी भूलों को तो सुधारना पड़ेगा। हनुमान जी को यदि हम वास्तविक रूप में नहीं जान सकते तो हमें उन्हें बंदर बनाने का कोई अधिकार नहीं। जटायु को गिद्ध कहने का अधिकार ही नहीं। जटायु, आप सोचिए, जटायु क्या कहता है? जब हनुमान जी, जब रावण सीता का अपहरण करके ले जा रहा होता है तो जटायु देखते हैं। जटायु कौन थे? ये दशरथ जी के मित्र थे। सिर पर जटाएँ इतनी हो गई थी, वन में तप करते करते उनके सिर पर जटाई बन गई थी, इसलिए उनको जटायु कहा गया है। वो गिद्ध नहीं थे। जटायु ने देखा कि ये मेरे मित्र की बहू को ले जा रहा है, इसलिए उन्होंने संघर्ष किया था रावण से कि तुम मेरे मित्र दशरथ की बहू का अपहरण करके ले जा रहे हो तो मैं जाने नहीं दूँगा। वो तो ऋषि थे। आज के गिद्ध को इतनी बुद्धि कहाँ होती है, वो कैसे पहचान सकता है कि वो ले जा रहा है? तो ये अलंकारिक वर्णन है। जामवंत क्या थे? वो वृक्ष नहीं थे। जामवंत बहुत बड़े विद्वान थे। जामवंत ने एक बार कहा था कि जब यह भी अलंकारिक वर्णन है। जब वामन अवतार ने तीन पग पृथ्वी नापी थी तो मैंने कुछ घड़ी में पृथ्वी की परिक्रमा कर ली थी। इसका तात्पर्य क्या है? वो बहुत वीर थे, धर्म ग्रंथों के स्वाध्याय में लगे रहते थे, लेकिन जब राम रावण का युद्ध हुआ था, उस समय वे वृद्ध हो चुके थे, इसलिए युवावस्था में जितनी वीरता दिखा सकते थे, उसमें उतनी वीरता नहीं दिखा सके। फिर भी उनकी गणना प्रधान सेनायकों सेना नायकों में थी। इसलिए आवश्यकता यह है कि आज इक्कीसवीं सदी में हम रह रहे हैं। इस सदी में अपने अंतःचक्षुओं को खोलना पड़ेगा, रूढ़िवादिता को दूर करना पड़ेगा और जो एक लंबे अरसे से परंपरा चली आ रही है, जटाई को गिद्ध मानने की, हनुमान को बंदर मानने की, ये रावण के दस सिर होने की, ये सारी बातें अलंकारिक हैं। जो भगवान शिव हैं, जो कैलाशवासी हैं, वो महान योगीराज हैं। जो मानसरोवर में ध्यानावस्थित हैं भगवान विष्णु, जिन्होंने बद्रिकाश्रम में तप किया था, वह उनकी तपोस्थली है, उनके हम गुणों का सम्मान करें। लेकिन विष्णु और शिव के नाम पर जो हिंदू समाज लड़ रहा है, मैंने कहा कि वेदों में शब्द आए हैं, विष्णु का अर्थ होता है जो व्यापक स्वरूप वाला हो, शिव का अर्थ होता है जो कल्याणकारी स्वरूप वाला हो। इसलिए वेद ने कहा एकम सद बहुधा विप्रा वदंती, परमात्मा एक ही सत्य है, उसको ज्ञानी जन अनेक रूपों में कहते हैं। आज दुर्भाग्य यह है कि जो बड़े बड़े शंकराचार्य हैं, महामंडलेश्वर हैं, जिनका दावा होता है कि उन्होंने सब ग्रंथ पढ़े हैं, वे भी इस भ्रांति के शिकार हैं। वो भी आज मानते हैं शंकर जी अलग हैं, विष्णु भगवान अलग हैं, क्योंकि वे पुराणों को पढ़ते हैं, वो वेद का अध्ययन नहीं करते। ये कड़वी सच्चाई है। वो भी हनुमान जी के मंदिर बनाएँगे, वो मानेंगे कि हनुमान जी सचमुच में ही बंदर थे। कुछ तो होता है कि मनुष्य जिस भूल को एक बार स्वीकार कर लेता है, वो सोचता है कि इसको मैं कैसे अपनी भूल मानूं कि मैंने गलती की है, इसलिए अपनी झूठी बात को सत्य साबित करने का प्रयास करता है। इसी का परिणाम है कि आज हिंदू समाज एक अंधेरे का शिकार है, एक सच्चिदानंद परमात्मा की भक्ति छोड़कर अनेकों की उपासना में लगा हुआ है। जैसे कई मंदिर ऐसे होते हैं जिसमें सभी देवताओं की मूर्तियां होती हैं, आप एक को प्रणाम नहीं करेंगे दूसरे तो क्या होगा, कोई कहेगा कि इनको नहीं प्रणाम किया, इनको नहीं प्रणाम किया। मैं यही कहता हूँ, देवता की पूजा कीजिए, उसके गुणों की पूजा कीजिए, चरित्र पूजा कीजिए, चित्र पूजा नहीं कीजिए। भग जितने भी महापुरुष हैं जिनसे हमें कुछ मिलता है वो देव समान है, उनके गुणों का सम्मान कीजिए, भक्ति नहीं। भक्ति केवल परमात्मा की। पतिव्रता धर्म क्या है?
आपने अनुसुईया की कहानी सुनी है? ब्रह्मा, विष्णु, शिव तीनों जाते हैं कि तुम्हें नग्न होकर के आना पड़ेगा। अनुसुईया संकल्प करती है कि तीनों देवता बालक बन जाए, छह माह के तीनों बालक बन जाते हैं। एक सती का सतीत्व तो इतना शक्तिशाली है कि तीनों देवताओं को बालक बनने के लिए विवश कर सकता है। ये तो पुराणों की कथा है, मेरे, मैंने तो कथा बनाई नहीं। तो आप सोचिए, यदि आपके पास तारतम्य ज्ञान का बल है, आपको एक अक्षरातीत पर अटूट निष्ठा है, तो आपका प्रेम, आपका संकल्प आपकी आत्मा को सीधे अक्षरातीत के साक्षात्कार करा सकता है। इसलिए जैसे एक सती साध्वी पत्नी देवर, जेठ, पड़ोसी सबका सम्मान करती है, उस तरह से आप महापुरुषों के गुणों का सम्मान कीजिए, वही देव पूजा है। जो भगवान है, मैंने कहा, जिसमें छह गुण होते हैं, राम, योगेश्वर श्री कृष्ण, योगीराज शिव, गौतम बुद्ध, सबके आगे भगवान लग सकता है, लेकिन परमात्मा शब्द किसी के आगे नहीं लगेगा। परमात्मा तो केवल एक उत्तम पुरुष अक्षरातीत है, जिसको हम प्रेम से राज कहते हैं। राज किसको कहते हैं? जो हमारी आत्मा का प्रीतम है वह राज है। प्राणनाथ किसको कहते हैं? तुम हो एक अगोचर सबके प्राणपति, जो हमारी आत्मा का प्राण वल्लभ है, प्राण जीवन है, प्राण प्रीतम है, जो सारी सृष्टि को जीवन देने वाला है, उसको कहते हैं प्राणनाथ। इसलिए ये कार्यक्रम इस गांव में रखा। इस गांव में अनेक विचारधाराओं के लोग हैं, सबके अंदर सत्य को जानने की जिज्ञासा होनी चाहिए, क्योंकि ये मानव तन मिला है, राज जी ने हमें बुद्धि दी है, विवेक दिया है, धर्म ग्रंथ दिए हैं। हम धर्म ग्रंथों का चिंतन करें। श्री प्राणनाथ जी की तारतम्य वाणी के प्रकाश में सभी ग्रंथों का निष्पक्ष रूप से चिंतन करें और अंतरात्मा से पूछें, वेद क्या कहते हैं, उपनिषद क्या कहते हैं, दर्शन क्या कहती है। मैंने कल भी कहा था कि गीता में एक स्वर से कहा गया है, सतु भक्ति योगेन अव्यभिचारिणी। अव्यभिचारिणी भक्ति, अव्यभिचारिणी भक्ति का तात्पर्य जिसका केवल एक प्रियतम हो, यह हिंदू समाज के लिए बहुत आवश्यक है। एक परमात्मा के अतिरिक्त अन्य किसी की भी उपासना नहीं। जैसे पतिव्रता सभी पड़ोसियों का सम्मान करेगी, देवर जेठ का भी सम्मान करेगी, लेकिन पति नहीं बना सकती। उसी तरह से प्रेम, आत्मा का प्रेम केवल परब्रह्म के लिए, सम्मान सबका, देवता का भी। घर में माता पिता अतिथि आचार्य हैं, उनका सम्मान कीजिए। जो भी महापुरुष हैं सबका कीजिए। लेकिन जब तक अनन्य परा प्रेम लक्षणा भक्ति नहीं होगी, जो गीता में एक बार नहीं कम से कम चार बार अनन्य शब्द का, अनन्य प्रेम लक्षणा भक्ति की बात कही गई है कि अव्यभिचारिणी भक्ति होनी चाहिए, अनन्य परा प्रेम का संबंध होना चाहिए। कल भी मैंने बोला था कि अनन्योश्चंतो माम ये जना परिउपास्ते तेषाम योगक्षेमम नित्यम वहाम अहम। जो अनन्य भाव से, अनन्य चिंतो, अनन्य भाव से एकमात्र मेरा ही चिंतन करते हैं, उनका योग क्षेम मैं स्वयं वहन करता हूँ। वाणी में एक बहुत सरल चौपाई कही दी है, हक नजीक से रख से आड़ो पटना द्वार। अक्षरातीत कहाँ है? आपके प्राण की नली से। आप जीवन के किसी भी मोड़ पर रहिए, हर पल सोचिए कि मेरा प्रीतम मेरे पास रहता है। राधा कृष्ण के सीरियल में एक बहुत अच्छी बात दिखाई गई है, मैंने वो दृश्य देखा था। एक बार श्री कृष्ण राधा को भेजते हैं, जाना पड़ता है राधा को मजबूरी बस। घटना तो मुझे सही नहीं लगती, लेकिन जिसने सीरियल बनाया है उसने कहाँ से उदाहरण लिया, हमें उससे मतलब नहीं है, लेकिन उस शिक्षा से मतलब है। कंस के पास जाना पड़ता है, राधा को डर है कि कृष्ण साथ में नहीं रहेंगे तो मेरे ऊपर खतरा होगा। कृष्ण कहते हैं कि राधा तुम मेरे ऊपर क्यों आश्रित हो रही है, तुम्हारे अंदर जो कृष्ण बैठा है उसको पकड़ो। कितनी भी जिद करती है राधा, कृष्ण मना कर देते कि मैं तुम्हारे साथ नहीं जाऊंगा। वहां कंस राधा को मारने के लिए तलवार उठाता है। अब क्या करे राधा, उनको कृष्ण पर विश्वास था, वो हृदय से पुकारती है कृष्ण कृष्ण, और भूकंप आता है, कंस मार नहीं पाता है। कहने का आशय क्या है, ये घटना हमें क्या शिक्षा दे रही है कि हम उस सर्वशक्तिमान को अपनी आत्मा के हृदय मंदिर में विद्यमान समझें। हक नजीक शहरक से आड़ो पटना द्वार। आज हिंदू समाज करोड़ों करोड़ों के मंदिर बनाता है, मुस्लिम भी क्रिश्चियन भी मस्जिदें बनाते हैं, गिरजाघर बनाते हैं, चर्च बनते हैं, लेकिन सारी मानव जाति यह नहीं समझ पाती है जो प्राणनाथ जी की तारतम्य वाणी के एक चरण में है, हक नजीक शहरक से, कि वह परमात्मा हमारी प्राण की नली से भी निकट है। वेद में कहा दूरात सुदूरे तद एव इह अंत के च। परमात्मा इतना निकट है कि उससे निकट कोई नहीं, और इतना दूर भी है कि कोई उससे अधिक दूर भी नहीं है। अनंत ब्रह्मांडों को पार करेंगे तो भी परमात्मा को पकड़ नहीं सकेंगे, लेकिन सबसे अपना मन समेट कर अपने हृदय में केंद्रित कर लेंगे तो आपको अपनी आत्मा के हृदय में ही परमात्मा का साक्षात्कार हो जाएगा। यह तारतम्य वाणी सरल शब्दों में एक अक्षरातीत की पहचान कराती है। जगह जगह भटकने की आवश्यकता नहीं रहेगी। हम उस धाम में जाएं, हम उस धाम में जाएं, चारों धाम की यात्रा करके आएं। सर्वशक्तिमान परमात्मा जब मिलेगा तो आपकी, आपको अपनी आत्मा के हृदय मंदिर में ही मिलेगा। इसलिए आज हिंदू समाज को आत्मचिंतन की आवश्यकता है कि हम धर्म ग्रंथों को समझें। तारतम्य वाणी के प्रकाश में जब उन धर्म ग्रंथों को समझेंगे तो एक ही निष्कर्ष निकलेगा, परमात्मा केवल एक है, उसके समान कोई दूसरा न था, न है, न कभी होगा। और जब मिलेगा तो अपनी आत्मा के हृदय मंदिर में मिलेगा। आप सब सुंदर साथ ने मेरी बात को ध्यानपूर्वक सुना। मैं आशा करूँगा कि आप मेरी बात का चिंतन करेंगे, तारतम वाणी में के प्रकाश में उस सच्चिदानंद परब्रह्म को जानने का प्रयास करेंगे, अपने चिंतन को बढ़ाएँगे और अपनी आत्मा के हृदय मंदिर में उस प्राणेश्वर को प्रत्यक्ष रूप से पाने का प्रयास करेंगे। प्रणाम।